Hey there, welcome back to our channel in a classroom तो आज के हमारे इस वीडियो को टॉपिक है जेट चलिए जानते हैं, जेट को इंगलिश में क्या कहते हैं जेट को इंगलिश में कहते हैं, brother-in-law brother-in-law, यानि कि husband का बड़ा भाई husband's elder brother husband's elder brother, यानि कि brother-in-law, जेट तो इसी के related को sentence में देख लें, जिसको हम daily life में use कर सकते हैं Let's go So first है, मेरे जेट की चार बेटी है My brother-in-law has four daughters Second, मेरा जेट भिकारी है My brother-in-law is a beggar Third, आज-कल मेरे जेट खुच चाय बना कर पीते हैं Nowadays, my brother-in-law make their own tea and drink it So I hope आपको इस वीडियो को topic अच्छे से समझ में आ गया होगा और अगर कोई भी doubt हो, तो आप हमको जरूर बताए तो मिलती हो next वीडियो पर तब तक हिला आप अपना ख्याल लगें और इस चैनल को subscribe करना ना भूले